Hello friends, welcome to the class. My name is Sudhir. Let's start today's session. देखिए, इंडियन एक्सप्रेस में बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया हुआ है state sponsor ऑफ terrorism को लेकर। समझने की कोशिश करते हैं state sponsor ऑफ terrorism क्या चीज़ है। साथ ही यूक्रेन ने डिमांड किया है कि Russia के ऊपर इस प्रकार का डेजिग्नेशन देना चाहिए, उसको state sponsor ऑफ terrorism के तौर पे घोषित कर देना चाहिए। यूक्रेन ने ऐसा डिमांड किया है Russia को लेके। समझने की कोशिश करते हैं कि state sponsor ऑफ terrorism क्या चीज़ है, किन किन देशों के ऊपर अब तक इम्पोज किया गया है, इससे क्या नुकसान है, कैसे इम्पोज किया जाता है, सारी चीज़ें डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं इस आर्टिकल में। शुरू करने से पहले ये एक मैप जो है आप अच्छे तरीके से देख लीजिए, क्योंकि इस मैप से क्वेश्चन निकल सकता है। सबसे पहले इस मैप से कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशन आप निकाल लीजिए। जैसे कि पहला लोकेशन है, आप देख रहे हैं खार्किव, काफ़ी चर्चा में थे, काफ़ी लोगों की डेथ हुई यहाँ पे। लुहांस्क और दोनेस्क, दोनेत्स्क और ये लुहांस्क, ये दो ये एरिया था जिन जो डिमांड कर रहे थे यूक्रेन से अलग होने का। इसमें ज़्यादातर प्रो रशियन लोग थे, प्रो रशियन लोग थे यहाँ पे ज़्यादातर, जो जो Russia को सपोर्ट कर रहे थे वो लोग इन दोनों क्षेत्र में थे। इस वाले मैप से आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखिए ये जो दोनों एरिया था, इस दोनों एरिया को पहले Russia ने स्वतंत्र घोषित कर दिया। ये दोनों एरिया Russia के साथ लग रहे हैं, यहाँ पे प्रो रशियन लोग रहते हैं। उसके बाद ये रशियन मिलिट्री आगे बढ़ी है, ज़्यादातर कोशिश करी है कि जितने भी इंपॉर्टेंट लोकेशन हैं, क्योंकि देखो ये दोनों एरिया इंडस्ट्रियलाइज्ड एरिया है, इसलिए इनको इनको Russia को चाहिए था। इससे पहले ये क्रीमिया पेनिनसुला था, क्रीमिया पेनिनसुला को 2014 में ही Russia ने अपनी तरफ खींच लिया, अपने में कब्जा कर लिया इस पर 2014 में। उसके बाद ये सब एरिया, ये ये एरिया हुआ, ये एरिया, ये एरिया, तीनों एरिया रिसोर्स रिच एरिया है। यूक्रेन का रिसोर्स रिच एरिया यहीं पे है। देखो यहीं पर इसके पास क्या है, चेरनोबिल, यहाँ पे चेरनोबिल है वैसे तो, यहाँ पर यू, यू, जो यूक्रेन का लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट है यूरोप में, ठीक है। इधर चेरनोबिल भी है। तो Russia का एम क्या था कि इन जितने भी इंपॉर्टेंट एरिया हैं, यानी कि चूंकि ये रिसोर्स रिच एरिया है और रिसोर्स रिच कंट्री को हथिया लेना Russia का मेन एम था, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा रिसोर्स है। तो आप देखो कीव, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे कीव है, यहाँ पे खारकीव है, एक एक नी एक नीपर नदी है, ठीक है, नीपर नदी, इसमें डी साइलेंट है, डी नीपर आपको दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पे डी साइलेंट होता है, नीपर रिवर, ठीक है, नीप्रो बोलते हैं, नीपर बोलते हैं, ऐसे N I P R O, Dnipro या नीपर, इस प्रकार से प्रोनाउंसिएट किया जाता है इसको। तो ये नीपर रिवर जो है ये Russia को दो भागों में ऐसे बांटती है लगभग, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट रिवर है, आपको याद रखना है कि किन किन बेलारूस से इंटर करती है इधर और जाके ब्लैक सी में गिरती है ये नीपर रिवर, ठीक है। तो याद रखना ये क्रीमिया पेनिनसुला जो कि पहले Russia, पहले यूक्रेन का हिस्सा था, अब Russia का इंपॉर्टेंट हिस्सा हो गया। और मारीपॉल, ये एक इंपॉर्टेंट लोकेशन है जो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था, क्योंकि बहुत कॉन्फ्लिक्टेड जोन था जिस पर Russia ने हमला करके बहुत सारे लोगों को मार दिया। ये देखिए मारीपॉल, ठीक है। उसके अलावा मिलिटोपॉल, ये दो इंपॉर्टेंट सिटी हैं, इन दोनों इंपॉर्टेंट सिटी को आप याद रखना। देखिए यहाँ नीपर रिवर, इसका स्पेलिंग यहाँ पे सही लिखा हुआ है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट एरिया हैं जिनको आपको हमेशा याद रखना है। ये सिटी किस, ये सिटी जो है किस इंपॉर्टेंट देश के हिस्सा हैं, ऐसे करके क्वेश्चन निकाल देगा कि हाल ही में ये टर्म न्यूज़पेपर्स में था, बताओ किससे जुड़ा हुआ है। तो खारकीव, मारीपॉल, मॉल्टीपॉल, ठीक है, लुहांस्क, दोनेस्क, दोनेस्क, ये सब इंपॉर्टेंट एरिया आपको याद रखना है, ठीक है। अब एक और इंपॉर्टेंट लोकेशन आप देख लो यहीं पे लगे हाथ, माउंट होवेरला, ठीक है, होवेरला, ये माउंट कार्पेथियन माउंटेन्स का सबसे ऊंचा चोटी यूक्रेन में, जो यूक्रेन में सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है कार्पेथियन माउंटेन्स का सबसे ऊंचा, और होवेरला, ठीक है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट लोकेशन है इस पूरे कंट्री का। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो मुझे बतानी थी फिलहाल मैप के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्रीमिया आप याद रखना, क्रीमिया ब्लैक सी और एजोव सी के बीच में एक स्ट्रेट है यहाँ पर, उस स्ट्रेट का क्या नाम है? Going further we see this map. देखिए इस मैप को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। देखिए ये है क्रीमिया पेनिनसुला। क्रीमिया पेनिनसुला को मैं थोड़ा और जूम करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चर्चा में था। इसके आसपास कितने सारे इंपॉर्टेंट लोकेशन वो आप एक बारी देख लीजिए। इधर तो ब्लैक सी था ही हमारा अपना, नीचे ब्लैक सी है, इधर एजॉब सी है। Major point of discussion was Kerch, ये वाला। यहाँ पे क्या है, एक स्ट्रेट है कर्च, यहाँ पे कोई स्ट्रेट नहीं है, माफ कीजिए, है बट वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है उसका नाम है कर्च, स्ट्रेट ऑफ कर्च, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखना, ये आपको काम आएगा। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट वे है जिसका नाम है करकिनित वे। ये आपकी इधर यूक्रेन के साइड से लगता है। तो इधर यूक्रेन है, इधर ये क्रीमिया पेनिनसुला है और ये इंपॉर्टेंट लोकेशन जो मुझे आपको बतानी थी क्रीमिया के बारे में, वो क्लियर हो गई होंगी चीज़ें। वापस अपने आते हैं आर्टिकल पर। आर्टिकल में क्या बातें कही गई हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं डिटेल से। हालांकि यूक्रेन और रसिया का मुद्दा भी हमें डिस्कस करना चाहिए, लेकिन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो हम उसको और डिटेल से डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। देखिए सिंपल सी बात है, जेलेंस्की साहब जो कि प्रेसिडेंट हैं कहाँ के, यूक्रेन के, उन्होंने कहा है कि भाई जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप रसिया को, रसिया को आप डिसाइड कीजिए, डिजिग्नेट कीजिए, इंपोज कीजिए state sponsor of terrorism के तौर पे, माफ कीजिए, तो state sponsor of terrorism के तौर पे जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप रसिया को घोषित कीजिए, ये कहना था जेलेंस्की साहब का। क्या होता है अब तक कितने देशों के ऊपर इंपोज किया गया, इंपैक्ट क्या होता है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो जेलेंस्की साहब ने जो डिमांड करी है उस डिमांड के आधार पर देखिए बाइडेन ने, जो बाइडेन जो कि यूएस के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रॉमिस तो नहीं किया है कि नहीं नहीं करेंगे ही करेंगे, जो आप कह रहे हैं स्टेट स्पॉन्सर ऑफ terrorism के तौर पे आप घोषित कर दीजिए, लेकिन वो कह रहे हैं कि सोचते हैं, सोचते हैं, विचार करते हैं इस बात पे कि क्या हम उनके ऊपर और प्रेशर लाने के तौर पर हम उनको स्टेट स्पॉन्सर ऑफ terrorism के तौर पे घोषित कर सकते हैं।
खैर होगा तो होगा, अलग बात है, लेकिन फिलहाल ये समझ लेते हैं कि अब तलक कि कितने कंट्रीज़ को इस तरह से टेररिस्ट डेजिग्नेशन दिया गया है। तो देखिए, सबसे पहले तो ये कैसे दिया जाता है, सबसे सिंपल सी बात है किसके पास अथॉरिटी होती है इस प्रकार का काम करने का। तो US secretary of state, US secretary of state को ये पावर होती है कि वो डिजिग्नेट कर सकते हैं कंट्री को जो इंटरनेशनल terrorism को प्रमोट कर रही है, उसको कह सकते हैं कि भैया तुम जो है स्टेट स्पॉन्सर्स ऑफ terrorism के तौर पे हो। एक बात मैं बता दूं कि पाकिस्तान को अभी तक ऐसा नहीं दर्जा दिया गया कि पाकिस्तान इस प्रकार का कुछ स्टेट स्पॉन्सर ऑफ terrorism के तौर पे घोषित किया गया, उसको कभी नहीं किया गया। सूडान, ईरान वगैरह कंट्रीज को घोषित किया गया जो इंटरनेशनल terrorism फैलाते हैं, ठीक है, जो इंटरनेशनल terrorism को फैलाते हैं, प्रमोट करते हैं, फंडिंग देते हैं, उन, उन कंट्रीज के ऊपर इस प्रकार का कुछ किया जाता है। तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं कि और कौन-कौन से ऐसे कंट्री हैं जिनके ऊपर इस प्रकार का स्टेट स्पॉन्सर ऑफ terrorism के तौर पे घोषित किया गया। एक बात और समझ लेते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ कंट्रीज पे नहीं बल्कि लोगों पर भी लगाया जा सकता है। पर्सन टेररिस्ट डेजिग्नेशन के तौर पर उनको दिया जा सकता है कि हाँ भाई ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को प्रमोट करता है ये व्यक्ति, और उसके ऊपर भी बैन की जा सकती है। कुछ चार प्रकार के बैन लगते हैं जब किसी के ऊपर इस प्रकार का सैंक्शन लगाया जाता है, इस प्रकार का इम्पोजिशन किया जाता है। सबसे, सबसे पहली बात है कि वो यूएस फॉरेन असिस्टेंट उसका बंद हो जाएगा, यूएस उसको किसी प्रकार का विदेशी सहायता प्रदान नहीं करेगा। डिफेंस एक्सपोर्ट उसका बैन हो जाएगा और उसका सेल एक्सपोर्ट बैन हो जाएगा कि डिफेंस एक्सपोर्ट जो करता है या डिफेंस सेल जो करता है वो बंद हो जाएगा। उसके अलावा certain control over the export of dual use item, जो दोहरा यूज किया सकता है, दोहरी यूज की जो टेक्नोलॉजी, जैसे कि रॉकेट इंजन की टेक्नोलॉजी, रॉकेट इंजन की जो टेक्नोलॉजी है उसको ये ट्रांसफर नहीं कर सकते, किसी को किसी से खरीद नहीं सकते। साथ ही साथ चौथा प्रकार का जो इम्पोजिशन है वो है फाइनेंशियल इम्पोजिशन, फाइनेंशियल रिस्ट्रिक्शंस। तो उनके ऊपर फाइनेंशियल रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया जाएगा, वो किसी प्रकार के वित्तीय लेन देन के सिस्टम में नहीं आ पाएंगे। जिस प्रकार अभी स्विफ्ट सिस्टम, स्विफ्ट सिस्टम अभी बंद किया गया है, किसके लिए? स्विफ्ट सिस्टम जो है बंद किया गया है अभी Russia के लिए। Russia स्विफ्ट सिस्टम का यूज नहीं कर सकता। स्विफ्ट सिस्टम क्या चीज होता है? स्विफ्ट सिस्टम में होता है एक secured international inter banking transaction को मॉनिटर करने का एक सिस्टम होता है, जिसमें अगर कोई एक देश से दूसरे देश में या Russia से कोई व्यक्ति दूसरे देश में पैसा भेज रहा है तो स्विफ्ट सिस्टम की सिक्योरिटी को वो यूज नहीं कर पाएगा। उसका जो अमाउंट होगा ट्रांसफर का वो सिस्टम खराब होगा, हो सकता है उसका जो है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन कई बार फेल हो जाए या फेक हो जाए, वो एक चीज हो सकती है अगर वो स्विफ्ट सिस्टम का यूज ना कर पाए। तो इस प्रकार की बैनिंग करी जाती है। इसके तहत चार प्रकार के मुख्य तौर पे बैन लगते हैं किसी कंट्री को अगर इस प्रकार का डेजिग्नेशन दे दिया जाता है तो। चलिए अब बात कर लेते हैं कि कौन से कंट्री ऐसे हैं जिनको इस प्रकार का डेजिग्नेशन अब तक दिया गया है। सबसे पहली बात तो है कंट्री ऑन द लिस्ट। सबसे पहला जो कंट्री है।
वो है सीरिया। यहाँ पे आप देखिए कि सीरिया को दिसंबर उनतीस 1979 में इसको जो है पहली बार इसको स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म के तौर पे घोषित किया गया था। उसके बाद ईरान को चौरासी में, फिर नॉर्थ कोरिया को 2017 में इस प्रकार से घोषित किया गया। इसके अलावा क्यूबा को रीडेजिग्नेट किया गया स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म के तौर पे जनवरी 2021 में। रीडेजिग्नेट, ऐसा नहीं कि कोई एक स्टेट को एक बार डेजिग्नेट कर दिया गया, उसके बाद उसने अच्छा किया, उसके बाद रीड उसको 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 ऊपर से ये इंपोजिशन हटा लिया गया तो उसको दोबारा नहीं किया जाएगा, नहीं, दोबारा भी हो जाएगा। क्यूबा इसका एग्जाम्पल है। एक इंपॉर्टेंट बात और समझ लीजिए कि अगर किसी कंट्री को इस प्रकार की चीज़ें, इस प्रकार का इंपोजिशन किया जाता है तो वो सिर्फ यूनाइटेड स्टेट्स से उसका रिलेशन खराब नहीं होता, बल्कि अदर जितने भी और कंट्रीज हैं, अदर गवर्नमेंट है, उनके साथ भी इनका डुअल रिलेशन, बायलेटरल रिलेशन जो है वो प्रभावित हो जाता है इस प्रकार का इंपोजिशन से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत लंबे तौर पे इंपैक्ट करता है, बहुत डीप पेनिट्रेशन करता है इस प्रकार का जो इंपोजिशन है वो। अक्टूबर 2022 की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस किया कि सूडान से, वो सूडान से क्या कर रहे हैं कि इस प्रकार का जो इंपोजिशन किया गया है उसको वापस ले रहे हैं। सूडान को इससे बाहर किया गया। जो पहली बार बिल क्लिंटन साहब की जो प्रेसिडेंसी थी, उनके प्रेसिडेंसी में 1993 में पहली बार स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म के तौर पे इसको घोषित किया गया था, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप में 2020 अक्टूबर में उसको हटा लिया था। Iraq was also removed from this in 1982, 1982 में इसको इराक से भी हटाया गया था, लेकिन उसके बाद 2000, उसके बाद 2004 में, उसके उससे पहले 1990 में भी उसको रीलिस्टेड किया गया था इस प्रकार से। तो हो रहा है, रिमूव हो रहे हैं, जा रहे हैं, निकल रहे हैं, आ रहे हैं, इस प्रकार की चीज़ें चलती रह रही हैं। साउथ यमन, साउथ यमन को 1990 में इससे रिमूव कर दिया गया था, ठीक है। When it merge with North Yemen, North Yemen जब साउथ यमन से मिला था तो साउथ यमन को भी इस प्रकार से डीलिस्टिंग की गई थी, रिमूवल किया गया था कि हाँ भैया अब तुम आज से नहीं रहोगे। लेकिन बहुत सारे गल्फ कंट्रीज हैं जो टेररिस्ट में, टेररिज्म में इन्वॉल्व रहते हैं, जिसके चलते उनका नाम इस लिस्ट में आ जाता है। पाकिस्तान नहीं है। Libya was also removed in 2006, Libya को भी इस, इस लिस्ट से 2006 में बाहर कर दिया गया था। क्यूबा का तो अपना इतिहास है, आपको पता है। क्यूबा का इतिहास तब जाके सुधरा जब वहाँ के एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोमिनेंट लीडर थे, नाम बताइए आप उसका कमेंट सेक्शन में, कि क्यूबा के जो एक इंपॉर्टेंट लीडर थे जिनकी डेथ हुई उसके बाद से ये चीज़ होने लगी वहाँ पर कि भाई जो क्यूबा को 1982 में इस प्रकार से डेजिग्नेशन दिया गया था कि भाई तुम स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म हो, उससे 2014 में जब बराक ओबामा साहब आए तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम इससे डिप्लोमेटिक रिलेशन फिर से स्टार्ट करेंगे, चीज़ें री एस्टेब्लिश करेंगे, इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शंस हटाएंगे, ये सब चीज़ें की गई और उसके बाद क्यूबा को जो है हटाया गया। लेकिन लास्ट ईयर फिर से सेक्रेटरी जो थे माइक पॉम्पियो, उन्होंने कहा कि नहीं नहीं भैया, क्यूबा मान नहीं रहा है, क्यूबा को फिर से स्टेट स्पॉन्सर ऑफ terrorism के तौर पे घोषित कर देते हैं। अब देखो ये बड़े कंट्री ऐसे होते हैं ना कि अगर उनकी बात नहीं माने तो तुमको हम घोषित कर देंगे। कहानी ऐसे ही यूनाइटेड स्टेट, अब क्यूबा और यूएस की नहीं बनती है, बिल्कुल 36 का आंकड़ा है क्यूबा और यूएस का, ठीक है। तो अब हमेशा जो अच्छा जो मतलब जिनको क्यूबा की तरफ झुकना होता है, थोड़ा ह्यूमैनिटेरियन नेचर के होते हैं, वो लोग क्यूबा को हटा देते हैं, रील डीलिस्टिंग कर देते हैं। लेकिन जो लोग को नहीं नहीं क्यूबा नहीं हमारा बात माना तो एकदम हम क्यूबा के धज्जी उड़ा देंगे वाली कहानी, वो लोग इसको फिर से उसमें डाल देते हैं। तो इस प्रकार की चीज़ें हो जाती हैं जिससे बहुत सारा नुकसान सहना पड़ता पड़ता है ऐसे कंट्री को जिसको इस प्रकार का डेजिग्नेशन मिल जाता है, ठीक है। वर्तमान समय में जो यूनाइटेड स्टेट है उनके जो सेक्रेटरी हैं, सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट, उनको ये पावर होती है कि इस प्रकार का इंपोजिशन की। इनको तीन एक्ट ऐसे हैं जिन एक्ट के थ्रू इनको पावर मिलता है, जो कि एक्ट आपके लिए बिल्कुल जरूरी नहीं है समझना। हालाँकि यहाँ पे लिखा हुआ है section six two zero A of foreign assistant act 1986, इसके तहत ये मिलता है, प्रोहिबिट कर सकते हैं। उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट एक्ट है यहाँ पे section 40 of arms export and control act, इसके तहत भी पावर मिलती है। साथ ही साथ एक्सपोर्ट कंट्रोल एक्ट 2018, इसके तहत state secretary of United State, इसको इनको ये पावर मिलती है कि किसी भी स्टेट को ये इस प्रकार का डेजिग्नेशन दे सकते हैं, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं फिलहाल। कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है, इस प्रकार के फैक्ट अगर इंडिया से रिलेटेड होते तो आपको याद रखना जरूरी था। इंपैक्ट क्या होगा, देखो जो मैंने बताई चार बातें कि चार चीजें इंपैक्ट होंगी होंगी। फ्रीज कर दिया जाएगा country asset of in United State including real estate का। भाई यूनाइटेड स्टेट में सपोज करो कि चाइना का कोई कंपनी है और उन्होंने यूनाइटेड स्टेट में कोई जमीन ली हुई थी और उसको मैन्युफैक्चर बनाया हुआ था, या रसिया मान लो इस एग्जाम्पल के तौर पर रसिया को रख लो, रसिया ने यूनाइटेड स्टेट में कुछ चीज बनाई थी, एसेट उनकी थी, पैसा रसिया ने लगाया, लेकिन जमीन किसकी है, यूनाइटेड स्टेट की, उस जमीन को रसिया ने खरीदा, ठीक है। अगर ऐसी कोई एसेट भी होती है, अगर आपको स्टेट स्पॉन्सर ऑफ terrorism के तौर पे घोषित कर दिया जाएगा तो आपकी सारी एसेट, जितनी भी रियल एस्टेट की एसेट है या अदर जितनी भी एसेट है, सिर्फ रियल एस्टेट की नहीं, अदर आपने मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में कोई मशीन भी लगाई है, वो सब जब्ती कर ली जाएगी, फ्रीज कर दिया जाएगा। उसके अलावा वर्ल्ड का सिक्योर जो बैंक प्रणाली है, जैसे कि स्विफ्ट सिस्टम है, स्विफ्ट सिस्टम को भी आपको यूज नहीं करने दिया जाएगा। डुअल यूज एक्सपोर्ट टेक्नोलॉजी को आप बैन कर दिया जाएगा, समझा दिया मैंने कि क्या होता है ड्यूअल यूज टेक्नोलॉजी। साथ ही साथ इकोनॉमिक एक्शंस भी लिए जाएंगे आपके खिलाफ, जिससे आप व्यापार व्यवसाय नहीं कर पाइएगा, आप एक्सपोर्ट नहीं कर पाइएगा, आपका बिजनेस एक्सपेंशन रुक जाएगा, आपका जीडीपी ग्रोथ रुक जाएगा। और इन सब के बावजूद जो सबसे गंदा इंपैक्ट पड़ता है आपके रेपुटेशन पर, उस पर्टिकुलर कंट्री का जो अध्यक्ष होगा या राष्ट्राध्यक्ष होगा, उसका रेपुटेशन बहुत गजब तरीके से प्रभावित होता है। जो एक होप होती है, ग्रैंड होप होती है, वो मर जाती है, लोगों में विश्वास खत्म हो जाता है, कंट्री को अलग तरीके से देखने लगते हैं अदर कंट्री की, भाई इस कंट्री के ऊपर ये चीज इंपोज की गई है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ ये गंदा काम कर रहा होगा। तो इसलिए ये आपके रेपुटेशन पे सवाल उठा देता है, आपका शेयर मार्केट गिरने लगता है, आपके यहाँ से कंपनियां निकल के भागना स्टार्ट कर देती हैं, आपकी इकोनॉमी क्रैश कर जाती है, ठीक है, ये सब कहानी हो जाती है ये सब चीज डिजिग्नेट करने से। आई होप की चीजें समझ में आई होंगी, अगर आपको समझ में आई तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। Thank you so much for watching.